हेलो दोस्तों, welcome to SAFALTA MANTRA। आज मैं एक बार फिर से आप सबके लिए एक नई वीडियो लेकर आया हूँ। आज की इस वीडियो में मैंने शिक्षण कौशल का एक अन्य बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक लिया है। तो आज हम लोग समावेशी शिक्षा टॉपिक को डिस्कस करेंगे, जो कि शिक्षक भर्ती परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, साथ ही साथ अन्य परीक्षाओं में भी पूछा जाता है। तो इस शिक्षण कौशल का एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। शिक्षण कौशल एक बहुत ही ब्रॉड टॉपिक है, इसके अंतर्गत कई महत्वपूर्ण टॉपिक आते हैं। तो मैंने कुछ टॉपिक्स को कंप्लीट करा दिया है, जिनकी वीडियोज़ आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक समावेशी शिक्षा। और इस वीडियो को अंत तक देखिए, सभी क्वेश्चंस को आप अच्छे से याद कर लीजिए, कॉपी पेन लेके बैठ जाइए, सभी वन वर्ड के क्वेश्चन हैं तो आप सभी क्वेश्चंस को अच्छे से याद करते रहिए। और आपने अभी तक अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे कि आपको हमारे वीडियोज़ का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहे। देखते हैं पहले क्वेश्चन से, समावेशी शिक्षा का अर्थ बताइए। समावेशी शिक्षा क्या होती है? ऐसी शिक्षा जिससे छात्रों को सार्थक शिक्षा अनुकूलन पर्यावरण में उपलब्ध कराई जाए, जिससे वो अपने जीवन को सफल बना सकें। मतलब समावेशी ऐसी शिक्षा ऐसी शिक्षा होती है कि जिसे पाकर छात्र अपने जीवन को सफल बना सकें, उस शिक्षा का वह अपने जीवन में प्रयोग कर सकें। इसके बाद दूसरा क्वेश्चन है, समावेशी बालक किस प्रकार के होते हैं? शारीरिक अक्षमता वाले बालकों को समावेशी बालक कहा जाता है, जिनके अंदर कुछ विकलांगता, दिव्यांगता या कुछ अक्षमता पाई जाती है। ये सब बालक वह होते हैं जो सामान्य शिक्षा कार्यक्रम के लिए उपयुक्त नहीं होते हैं। इन्हें समावेशी शिक्षा के अंतर्गत समावेशी बालक के रूप से जाना जाता है। इसका तीसरा क्वेश्चन है, वर्तमान में निःशक्त बालकों की शिक्षा को क्या कहा जाता है? इसी को समावेशी शिक्षा कहा जाता है। आप परिभाषा में यह भी लिख सकते हैं, यदि आपसे पूछा जाता है समावेशी शिक्षा क्या है तो आप सीधे शब्दों में लिख सकते हैं कि निःशक्त बच्चों की शिक्षा को समावेशी शिक्षा कहा जाता है या शारीरिक अक्षमता वाले बच्चों की शिक्षा को समावेशी शिक्षा कहा जाता है। बस एक लाइन में आप लोग इसका आंसर लिख दीजिए, आपका एक नंबर पक्का हो जाएगा। और इन सभी क्वेश्चंस को आप अच्छे से याद कर लीजिए और देखते रहिए वीडियो को, क्योंकि ये सभी क्वेश्चन पर शिक्षक भर्ती परीक्षा की दृष्टि से इम्पोर्टेंट हैं, REET में भी पूछे जा सकते हैं और DSSSB के एग्ज़ाम में भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। तो सभी क्वेश्चंस को आप याद करते रहिए। इसके बाद चौथा क्वेश्चन है, पिछड़ेपन के कितने प्रकार होते हैं? तो पिछड़ेपन के दो प्रकार हैं, वैयक्तिक और सामूहिक। पिछड़ेपन के कौन कौन से? एक तो वैयक्तिक प्रकार है, दूसरा सामूहिक है, ये दो प्रकार होते हैं। इसके बाद पांचवा क्वेश्चन है, पिछड़े बालक की एक विशेषता बताइए। इसे विशेषता भी कह सकते हैं या उसके पहचाना कैसे जा सकता है ये कह सकते हैं। तो पिछड़े बालक में क्या होता है, वह सीखने की धीमी गति होना। जो बालक पिछड़े होते हैं उनकी बुद्धि लब्धि कम होती है, तो सीखने की गति उनकी धीमी होती है, वो देर में सीख पाते हैं, यही उन्हें पहचानने की एक विशेषता होती है। इसके बाद छठा क्वेश्चन है, दृष्टिबाधित बालकों की कितनी श्रेणियां हैं? तो एक तो आंशिक दृष्टिबाधित होते हैं जिन्हें हल्का दिखता है, कम दिखता है, और एक पूर्ण दृष्टिबाधित होते हैं जो बिल्कुल अंधे होते हैं, उन्हें बिल्कुल नहीं दिखता है।
इन्हीं को दृष्टिबाधित की यही दो श्रेणियाँ होती हैं। इसके बाद सातवां क्वेश्चन है, दृष्टिबाधित बालकों को कैसे पढ़ाया जाता है? तो इन्हें ब्रेल लिपि के द्वारा पढ़ाया जाता है। ब्रेल लिपि के माध्यम से दृष्टिबाधित बालकों को पढ़ाया जाता है। इसके बाद ब्रेल लिपि होती क्या है आखिर? ब्रेल लिपि उभरे हुए छह बिंदुओं की ऐसी लिपि होती है जिससे स्पर्श द्वारा पढ़ा जाता है। मतलब दृष्टिबाधित बालक देख नहीं सकते हैं तो उन्हें, उनके लिए एक ऐसी ब्रेल लिपि का निर्माण किया गया जिसमें कि उभरे हुए अक्षर होते हैं तो उन्हें छू करके वो बच्चे पढ़ सकते हैं। इसके बाद नौवां क्वेश्चन है, गंभीर दृष्टिबाधित बालकों की दृष्टि क्षमता कितनी होती है? ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछे जा सकते हैं एग्जाम में कि इनकी दृष्टि क्षमता कितनी होती है बताइए। तो इसका आंसर है दो बटे बीस दृष्टि क्षमता। दो बटे बीस दृष्टि क्षमता के जो बालक होते हैं वो गंभीर दृष्टिबाधित के अंतर्गत आते हैं। इसका दसवां क्वेश्चन है, हकलाने की क्या कारण होते हैं? तो हकलाने के दो कारण होते हैं, एक तो वंशानुक्रम और दूसरा होता है वातावरण। वंशानुक्रम होता है कि जैसे किसी की फैमिली में मम्मी पापा हकला रहे होते हैं, उनसे ही उनके बच्चों में भी ये वंशानुक्रम के माध्यम से ये गुण आ जाता है। तो एक तो ये कारण हो गया, दूसरा होता है वातावरण। इसके बाद ग्यारहवां क्वेश्चन है, सामान्य श्रवण बाधित बालकों का सुनना ध्वनि स्तर कितना होता है? तो सामान्य श्रवण वाले जो बालक होते हैं इनका 31 से इक्यावन डेसिबल होता है। याद कर लीजिए आप लोग, नोट करते चलिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 31 से इक्यावन डेसिबल ध्वनि स्तर का जो बालक होता है वो सामान्य श्रवण बाधित बालकों के अंतर्गत आता है। इसके बाद बारहवां क्वेश्चन है, गंभीर श्रवण बाधित बालकों का श्रवण बाधिता स्तर कितना होता है? तो इनका होता है सत्तर से नवासी, सेवेंटी से एट्टी नाइन डेसिबल होता है, है कि इनका गंभीर श्रवण बाधित बालकों का सेवेंटी से एट्टी नाइन। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं आपको बताए दे रहा हूँ, आप लोग तैयार करते चलिए, याद करते चलिए। साथ ही साथ में ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, श्रवण बाधितों के वर्गीकरण का आधार क्या होता है? तो इन्हें डेसिबल अंक के आधार पर वर्गीकृत किया जाता है और इसकी यूनिट जो होती है वो डेसिबल होती है। डेसिबल में श्रवण बाधिता मापी जाती है, डेसिबल इसी में मापते हैं, इंपॉर्टेंट है, याद कर लीजिए। इसका चौदहवां क्वेश्चन है, पूर्ण श्रवण बाधित बालकों का बाधिता स्तर कितना होता है? तो पूर्ण श्रवण बाधित जो बालक होते हैं उनका 90 डेसिबल होता है, या कहीं कहीं दिया होता है 90 टू 100 डेसिबल। तो आप इनमें से आप कुछ भी लिख देंगे, आपका एक नंबर पक्का हो जाएगा, याद कर लीजिए 90 डेसिबल। इसके बाद पंद्रहवां क्वेश्चन है, मंद बुद्धि बालकों की बुद्धि लब्धि कितनी होती है? तो मंद बुद्धि बालक सत्तर से कम बुद्धि लब्धि वाले सभी बालक मंद बुद्धि के अंतर्गत आते हैं। उसकी श्रेणियां बनी हुई हैं, कुछ बालक मूढ़ बुद्धि के होते हैं, कुछ मंद होते हैं, कुछ अत्यधिक मंद होते हैं। ये सब मंद के अंतर्गत सत्तर से नीचे के जितने भी हैं उनको मंद बुद्धि के ही अंतर्गत लिया जाता है। इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हर एग्जाम में पूछा जाता है और एक नंबर का निश्चित आता है। यूपी टेट के हर ईयर में आया है, CTET में भी आया है और भी एग्जाम्स में आता है। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि बुद्धि लब्धि ज्ञात करने का सूत्र बताइए। तो बुद्धि लब्धि ज्ञात करने का सूत्र होता है मानसिक आयु बटे शारीरिक वास्तविक आयु गुणे सौ। इसमें मानसिक आयु होती है बालक की मानसिक आयु और वास्तविक आयु जो बालक उस समय जितनी उम्र का बालक होता है वो उसकी वास्तविक आयु होती है और मानसिक आयु ये दी हुई होती है पेपर में और इसे हंड्रेड से गुणा कर दिया जाता है तो आपको बुद्धि लब्धि पता चल जाती है। याद कर लीजिए, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इससे क्वेश्चन सॉल्व करने को आ सकता है या इसका सूत्र पूछा जा सकता है। इसका सत्रहवां क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में मनोविज्ञान शाला कहाँ स्थित है? तो उत्तर प्रदेश में इलाहाबाद में मनोविज्ञान शाला स्थित है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जीके में पूछा जा सकता है, शिक्षण कौशल में किसी में पूछा जा सकता है कि उत्तर प्रदेश में मनोविज्ञान शाला कहाँ स्थित है। ये इलाहाबाद में स्थित है उत्तर प्रदेश में। तो दोस्तों, जैसा कि आप सबको पता है, मैं हर वीडियो के बीच में या अंत में आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूं जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में देना होता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है, आप लोग अधिक से अधिक लोग कमेंट में इसका आंसर ज़रूर दें जिससे कि आप लोगों की तैयारी होती रहे। तो दोस्तों, आज का क्वेश्चन है कि डाइट की स्थापना कब हुई? डाइट जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान को डाइट कहते हैं। इसकी स्थापना कब हुई ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि डाइट की स्थापना कब हुई। इसके बाद अठारहवें क्वेश्चन पर बढ़ते हैं, मनोविज्ञान शाला की स्थापना कब हुई थी? तो मनोविज्ञान शाला की स्थापना उन्नीस सौ सैंतालीस में हुई थी। कब हुई थी? सन उन्नीस सौ सैंतालीस में मनोविज्ञान शाला की स्थापना हुई थी। इसके बाद किसने की थी? उन्नीसवां क्वेश्चन है कि मनोविज्ञान की शाला की स्थापना किसने की थी? तो मनोविज्ञान शाला की स्थापना आचार्य नरेंद्र देव की समिति ने की थी। अगर आप लिख देंगे आचार्य नरेंद्र देव ने की थी तो भी सही हो जाएगा, अगर लिख देंगे आचार्य नरेंद्र देव समिति ने की थी तो भी आपका एक नंबर जरूर पक्का हो जाएगा। आप लोग तैयार करते रहिए, नोट करते रहिए और इस वीडियो को आप दो बार देख लेंगे तो आपको ऐसे ही सभी क्वेश्चन याद हो जाएंगे, लिखने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सभी क्वेश्चंस को साथ ही साथ याद करते चलिए। बीसवां क्वेश्चन है, मनोविज्ञान शाला का प्रमुख कार्य बताइए। तो मनोविज्ञान शाला का प्रमुख कार्य होता है बाल व शैक्षिक निर्देशन करना, बालकों की देखरेख करना, उनके शैक्षिक स्तर देखना और ट्रेनिंग कराना, ये सब बाल मनोविज्ञान शाला का प्रमुख कार्य के अंतर्गत आते हैं। इसके बाद इक्कीसवां क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में कितने मंडलीय मनोविज्ञान केंद्र स्थापित हैं? तो उत्तर प्रदेश में दस मंडलीय केंद्र हैं जिनका मुख्यालय मंडल में होता है। मंडलीय मनोविज्ञान केंद्र का मुख्यालय मंडल में होता है और ये उत्तर प्रदेश में दस केंद्र हैं। इसके इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आपको शिक्षण कौशल के इस टॉपिक की पीडीएफ फाइल चाहिए तो आप मेरे फेसबुक ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहां मैं आपको सभी पीडीएफ फाइल सेंड करता रहता हूं, वहां से आपको मिल जाएगी।
इसके बाद बाईसवें क्वेश्चन पर बढ़ते हैं कि पहला बुद्धि परीक्षण कब और किसने किया? तो पहला बुद्धि परीक्षण अल्फ्रेड बिने ने किया था सन 1905 में। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे ज़रूर याद कर लीजिए, ऐसे भी पूछा जा सकता है अल्फ्रेड बिने ने कौन सा परीक्षण और कब किया था। तो इन्होंने पहला बुद्धि परीक्षण किया था 1905 में किया था। सन 1905 में अल्फ्रेड बिने ने पहला बुद्धि परीक्षण किया था। अन्वेषण विधि की खोज किसने की? तो अन्वेषण विधि की खोज प्रोफेसर एच आई आर्मस्ट्रॉन्ग ने की थी। आप लोग लिख सकते हैं आर्मस्ट्रॉन्ग ने की थी। कौन सी अन्वेषण विधि है, इसकी खोज किसने? आर्मस्ट्रॉन्ग ने की थी। तो दोस्तों इसी के साथ एक और क्वेश्चन मुझे ध्यान आ गया, मैं मैं इसे पिछली वीडियो में आपको बता चुका हूँ। मनोविश्लेषण की खोज किसने की थी, ये आपको नीचे कमेंट बॉक्स में इसका आंसर भी ज़रूर देना है। ये मैं आपको पिछली वीडियो में याद करा चुका हूँ, मुझे चेक करना है कि आपको याद है या नहीं कि मनोविश्लेषण विधि की खोज किसने की थी, इसका आंसर जरूर दें आप लोग। इसके बाद चौबीसवां क्वेश्चन है, प्रथम मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला की स्थापना किसने की थी? तो प्रथम मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला की स्थापना वुंट ने की थी। किसने? वुंट ने की थी। याद कर लीजिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वुंट ने की थी प्रथम मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला की स्थापना। इसके बाद पच्चीसवां क्वेश्चन भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये भी बहुत बार एग्जाम्स में पूछा जाता है कि डिसलेक्सिया किससे संबंधित है। डिसलेक्सिया एक बीमारी होती है जो कि पढ़ने की समस्या से संबंधित है। इसमें अक्षर उल्टे दिखाई देने लगते हैं। क्या है डिसलेक्सिया? पढ़ने से संबंधित ये बीमारी होती है। यही आपका एक नंबर पक्का कर देगा आंसर। तो आप लोग इन पच्चीसों क्वेश्चंस को याद कर लीजिए, नोट कर लीजिए, अच्छे से याद करते रहिए। पीडीएफ फाइल आपको ग्रुप में मिल जाएगी। और आज मैंने आप लोगों को समावेशी शिक्षा के टॉप 25 क्वेश्चंस याद करा दिए हैं। आप इन क्वेश्चंस को याद करते रहिए, आपके दो से तीन नंबर पक्के हो जाएंगे। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। जुड़े रहिए ऐसे हमसे ही हमारे, और आज के दो क्वेश्चंस के आंसर कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। अधिक से अधिक लोग क्वेश्चंस के आंसर दें और इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, अपने सभी ग्रुप्स में शेयर करते रहें। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करना ना भूलें। Thank you दोस्तों।